हेलो स्टूडेंट, आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम क्लास नाइन्थ की मैथ्स का जो सिक्स चैप्टर है लाइंस एंड एंगल, उसके मैथ्स के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करेंगे, वो भी एमसीक्यू फॉर्म में। तो आइए स्टार्ट करते हैं अपने इस वीडियो को। तो फर्स्ट क्वेश्चन हमारा है, यहाँ पर बोला गया कि दो लाइन है एल और एम जो कि पैरेलल है और एक तीसरी लाइन उसको इंटरसेक्ट कर रही है। ठीक है, तो हमें एक्स की वैल्यू बतानी है, यहाँ पर आपको फिगर में दिख रहा होगा। तो देखिए ऊपर वाला एंगल हमारा 120 डिग्री है और हमें बताना है एक्स कितने डिग्री का होगा। तो कैसे बताएंगे, देखिए ये 120 है तो ये वाला एंगल जो है जिसको हमने y लिया है, तो y एंगल जो है वो इक्वल हो जाएगा 120 के ही। क्यों? क्योंकि ये क्या है, कॉरस्पॉन्डिंग एंगल है। ठीक है, कॉरस्पॉन्डिंग एंगल क्या होते हैं, इक्वल होते हैं। ठीक है, कॉरस्पॉन्डिंग एंगल है तो y हमारा आ गया 120। अब 120 डिग्री आ गया ये और x है, दोनों ही लीनियर पेयर बना रहे हैं x और y, तो x plus y equal to होता है हमारा 180 डिग्री। ठीक है, तो y की वैल्यू हमें पता है 120 डिग्री है, तो x हमारा कितना हो जाएगा 180 degree minus 120 degree equal to 60 degree. तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है the value of x from the adjoining figure if L one L is parallel to M. तो यहाँ पर लाइन जो एल है वो एम के पैरेलल है और हमें एक्स की वैल्यू बतानी है। ठीक है, तो यहाँ पर जो पी पॉइंट है वो ट्रांसवर्सल लाइन है। ठीक है, तो यहाँ पर ये जो लाइन एंगल बन रहे हैं हमारे वो दोनों एक ही साइड बन रहे हैं। ठीक है, जो कि फाइव एक्स दे रखा है और ये ट्वेंटी माइनस एक्स दे रखा है, तो ये को इंटीरियर एंगल हो जाएंगे। तो ये दोनों एंगल क्या होंगे, को इंटीरियर एंगल होंगे, और को इंटीरियर एंगल का सम हमारा कितना होता है 180 डिग्री। तो five x plus one twenty minus x equal to one eighty degree. तो इसको थोड़ा सिंप्लीफाई कर लेते हैं, फाइव एक्स माइनस एक्स ये फोर एक्स हो गया plus one twenty equal to one eighty. तो हमारे पास फोर एक्स कितना आ जाएगा, इक्वल टू आ जाएगा one eighty minus one twenty. So four x equal to sixty degree. तो यहाँ से हम एक्स की वैल्यू निकाल सकते हैं, sixty by four cancel out किया तो ये आ गया फिफ्टीन डिग्री। तो एक्स हमारा कितना आ गया fifteen degree, option number first. अगला देखते हैं, नेक्स्ट है, यहाँ पर भी लाइन एल और एम पैरेलल है, एक्स की वैल्यू निकालनी है, तो ये बिल्कुल सेम क्वेश्चन हो जाएगा जैसा अभी हमने किया है। ये को इंटीरियर एंगल बना रहे हैं, को इंटीरियर एंगल्स। ठीक है, को इंटीरियर एंगल्स का सम कितना होता है 180 डिग्री होता है, तो x plus seventy equal to one eighty degree. तो x आप डायरेक्टली निकाल सकते हैं, 180 माइनस सेवेंटी वन टेन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, option number B. Next question हमारा है, अब इस क्वेश्चन में भी हमें x की वैल्यू निकालनी है, ठीक है, और x और y यहाँ पर दो एंगल दे रखे हैं। तो यहाँ पर देखिए जो ये 55 है वो y के इक्वल होगा, y जो होगा वो हो जाएगा 55 डिग्री। क्यों? क्योंकि ये क्या है, कॉरस्पॉन्डिंग एंगल है, कॉरस्पॉन्डिंग एंगल्स, ठीक है, कॉरस्पॉन्डिंग एंगल है तो इक्वल होगा, तो y हमें पता लग गया 55 हो गया। अब y और x क्या है, लीनियर पेयर है, x plus y equal to हो जाएगा 180 डिग्री। रीज़न क्या है इसका, ये है लीनियर, लीनियर पेयर एंगल बना रहे हैं, ठीक है, लीनियर पेयर एंगल का सम हमारा 180 होता है, तो x हमारा कितना आ जाएगा 180 माइनस 55 इक्वल टू 125 डिग्री, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option number B. Next question हमारा है, अब यहाँ पर हमें x की वैल्यू निकालनी है, ठीक है, तो यहाँ पर ये जो एंगल बन रहे हैं x plus fifteen और two y plus twenty five, ये दोनों एंगल जो है इक्वल होंगे। क्यों? क्योंकि ये को ये जो है वर्टिकली अपोजिट एंगल है और वर्टिकली अपोजिट एंगल इक्वल होते हैं। अब यहाँ पर जो है जो थ्री वाई है, थ्री वाई जो एंगल है ये वाला आपको दिख रहा होगा, ठीक है, थ्री वाई वो two y plus twenty five के इक्वल होगा, two y plus two y plus twenty five degree. क्यों? क्योंकि ये क्या है, अल्टरनेट एंगल है, ठीक है। तो इसको सॉल्व करेंगे तो three y minus two y equal to twenty five, तो y की वैल्यू कितनी होगी, ट्वेंटी फाइव डिग्री। तो y तो हमें पता लग गया कितना है, ट्वेंटी फाइव है। अब x निकालना है। अब देखिए जो x plus fifteen है वो भी इसके इक्वल होगा two y plus fifteen twenty, twenty five के, क्योंकि ये वर्टिकली अपोजिट है। तो x plus fifteen equal to two into y की वैल्यू हमने निकाली कितनी है, ट्वेंटी फाइव है, तो वैल्यू पुट कर दी इंटू प्लस ट्वेंटी फाइव। तो इसको सॉल्व करेंगे तो हमारा पिचहत्तर आ जाएगा, x plus fifteen, तो x हमारा कितना हो गया, सेवेंटी फाइव माइनस फिफ्टीन, तो ये आ जाएगा हमारा सिक्सटी डिग्री। तो ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो ये थे हमारे लाइंस एंड एंगल के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। Thank you.